सो हेलो एवरिवान यह है जिन्दस फ्रील के क्वाटर टू के रिजल्ट तो आगे हम देखेंगे इस शेयर की रिजल्ट यहाँ पर कैसे रहे हैं शुरुआत करेंगे हम यहाँ पर इस शेयर के टोटल इंकम से तो yearly basis में यहाँ पर जो income है वो around 13,115 करोड थी जो quarterly basis में 12,107 करोड यहाँ पर हो गई है quarterly basis में यहाँ पर जो share की income है वो यहाँ पर decrease हुई है अब बात कर लेते हैं total expense की total expense जो है yearly basis में यहाँ पर 12,133 करोड थी जो quarterly basis में यहाँ पर 10,580 करोड यहाँ पर हो गई है income के साथ यहाँ पर जो है share के expense भी decrease हुए है आगे हम इस share की यहाँ पर जो है total comprehensive income को देख लेते हैं तो early basis में total comprehensive income जो है यहाँ पर 473.98 करोड था bracket में था यानि loss में था अब जो है 1104 करोड यहाँ पर हो गया है आगे हम इस share के जो है earning per share को भी देख लेता है अब बात करते हैं price level की तो maximum target जो है वैसे तो 650 रुपे से अबव कर यहाँ पर रहने वाला है तो hold करके रखना चाते हैं तो अपने old risk में share को आप जो है यहाँ पर hold कर सकते हैं वैसे अगर आप चाहें तो share को यहाँ पर फिलाल के लिए hold कर लीजे sale मत कीजे low price में buy करना चाते हैं तो अभी buy भी कर सकते हैं